दोस्तों, डिफेंसिव सिचुएशंस में हमें क्या करना चाहिए हमें पता नहीं चलता, पर अगर हमारे पास एक सेल्फ डिफेंस वेपन हो तो एटलीस्ट हम अपने आप को बचा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है i9 technology के इस नए अमेजिंग वीडियो पर। आज आप सभी की डिमांड में मैं फिर से लेके आया हूँ top 10 hitech self defence gadgets. ये गैजेट्स आप अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं। साथ ही हम देखेंगे कुछ अमेजिंग हाईटेक प्रोडक्ट्स। तो नए व्यूअर्स चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन ऑल में सेट कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये amazing video. B2 dog tag. दोस्तों, दिखने में ये एक स्टाइलिश लॉकेट की तरह लगता है, पर दरअसल ये एक सेल्फ डिफेंस टूल है। जब आप किसी अनचाही सिचुएशंस में फंस जाएंगे तो अपने बचाव के लिए इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। 3.7 इंचेस के शार्प ब्लेड किसी भी छोटी मोटी चीज़ों को काटने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और तो और इसे आप सर्वाइवल सिचुएशंस में भी बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक लॉकेट के रूप में आप इसे अपने साथ हमेशा रख सकते हैं। तो अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो इसका बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। Streetwise Me2 stun gun मिलिए इस लाजवाब नकल डिफेंस से, जहां आपको कई खतरनाक फीचर्स देखने को मिल जाएगा। इसके एक छोर पर दो न्यूक्लियर पॉइंट्स होते हैं जो आपके पावर को एनहांस करेंगे। साथ ही इसे आप नकल की तरह भी पहन सकते हैं। इसके दूसरे छोर पर एक LED flashlight दी गई है जो काफ़ी यूजफुल है और ये रिचार्जेबल बैटरी से पावर ऑफ होता है। इसके आगे की तरफ एक जोरदार इलेक्ट्रिक स्टन गन दी गई है जो आपके एनिमी के ऊपर हाई वोल्टेज इलेक्ट्रिसिटी छोड़ सकता है। दोस्तों, इस तरह के गैजेट बहुत बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए सेल्फ डिफेंस सिचुएशंस में काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेबल हो सकते हैं। M48 liberator trench knife. दोस्तों, सेल्फ डिफेंस सिचुएशंस में नाइफ का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, पर daily life, survival situations and self defence में आप इस नाइफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। Black oxide coating and stainless finish के बदौलत ये नाइफ कोरोजन फ्री रहने के साथ साथ डैशिंग लुक भी प्रोवाइड करता है। Razor sharp 2Cr13 cast stainless steel blade की वजह से ये काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, जिसे रफ यूज के लिए भी काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल किया जा सकता है। M48 destroyer tactical tomahawk पेश है M48 की तरफ से आने वाला टैक्टिकल टमाहॉक। इसे आप self defence situations, survival situations and daily life uses के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने के साथ साथ डैशिंग लुक भी प्रोवाइड करता है। 2Cr13 stainless steel से बनी ये टमाहॉक कोरोजन फ्री है। इस ज़बरदस्त इंपैक्टफुल गैजेट का handle bar indestructible injection moulded nylon with fibre fill से मेडेड है। ओवरऑल 16 इंच लॉन्ग ये डिफेंसिव एंड सर्वाइवल टमाहॉक आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Avalanche anaconda recurve black crossbow. दोस्तों, फिशिंग या फिर शूटिंग प्रैक्टिसेस के लिए आपको अगर एक क्रॉसबो की ज़रूरत है तो बेशक ये आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस पर आपको क्रॉसबो के साथ अलग अलग एसेसरीज भी मिल जाती हैं। 33 इंच लॉन्ग इस क्रॉसबो का वजन मात्र 2.2 किलोग्राम का है, जो बहुत ज़्यादा हल्का है और कैरी करने में बहुत ज़्यादा आसान है। क्रॉसबो सेट के साथ आपको 16 inch long aluminium arrow, wax, stinger, sling and cocking rope जैसे एसेंशियल्स मिल जाएंगे। तो कैसा लगा ये अमेजिंग गैजेट हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
सबरी पेपर स्प्रे लॉन्चर। वैसे गन अपने साथ रखना इलीगल है, पर बात हो सेफ्टी की तो गन ही एकमात्र ऐसा डिवाइस है जो आपको हर किसी से सेफ रख सकता है। तो अगर आपको एक ऐसा लीगल गन चाहिए तो मिलिए सबरी पेपर स्प्रे लॉन्चर से। ये कोई बुलेट गन ना होकर एक पेपर स्प्रे गन है, यानी जब आप इससे किसी के ऊपर शूट करते हैं तो वो टेम्पोररीली ब्लाइंड हो जाएगा, जिससे आप वहां से भाग सकते हैं या फिर उसके ऊपर अटैक कर सकते हैं। प्लास्टिक मेडेड ये गन एक बार में 20 मीटर की रेंज तक शूट कर सकता है। इसके साथ आपको छोटी छोटी पेपर स्प्रे बॉल्स मिल जाते हैं। इसे शूट करने पर पेपर स्प्रे बॉल्स एनिमी के आसपास 3 मीटर की पेपर क्लाउड बना देती हैं, जिससे आपके एनिमी को टेम्पररी ब्लाइंडनेस एंड सांस लेने में तकलीफ महसूस होता है, जिससे कि आपका टारगेट थोड़ी देर के लिए डिसेबल हो जाएगा और वहां से आप भाग सकते हैं या फिर उसे अटैक कर सकते हैं। तो ये लाइट वेटेड गन के लिए एक प्यारा सा लाइक तो बनता है। Self defense whip. अभी जो गैजेट आप देखने जा रहे हैं वो सेल्फ डिफेंस के मामले में काफ़ी ज़्यादा देसी जुगाड़ है और बेशक आपको ये काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आएगा। कोई भी आपके ऊपर हमला करे उससे पहले आप इस सेल्फ डिफेंस व्हिप से ताबड़तोड़ हमला कर सकते हैं। दरअसल ये एक छोटी सी फ्लेक्सिबल रॉड होती है जिसे आप बड़ी ही आराम से कहीं भी कैरी करके ले जा सकते हैं और खतरे की आशंका होते ही पहला अटैक आपको करना होगा। एक बात याद रखिएगा, इसे इस्तेमाल करने के लिए आपके पास ज़बरदस्त हिम्मत होना बहुत ज़रूरी है और हम सबको पता है कि इंडियन गर्ल्स के पास हिम्मत की कमी बिल्कुल नहीं है। गार्ड डॉग कटाना। दोस्तों मिलिए इस tactical practical self defence tool से, जिसे आप अपने सेफ्टी के लिए हमेशा इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पे आपको 400 लूमेन वाली ब्लाइंडिंग फ्लैश लाइट का ऑप्शन भी मिल जाता है। साथ ही single handed high voltage stun gun जो आपके एनिमी को दूर भगाने के लिए या फिर अटैक करने के लिए काम में आ सकता है। इसके पीछे की तरफ आपको स्टील मेडेड ग्लास ब्रेकर मिल जाता है, जिससे इमरजेंसी सिचुएशंस में ग्लास ब्रेकर या फिर डिफेंस वेपन की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑप्टिमम ग्रिप डिजाइनिंग के बदौलत आप इसे अच्छे से पकड़ पाएंगे। साथ ही आपको एक लेदर होल्स्टर भी मिल जाता है, जिससे आप इसे सेफ रख सकते हैं। यह डिवाइस रिचार्जेबल भी है, जिससे हमेशा आप इसे अपने साथ अपने डिफेंस के लिए रख सकते हैं। ARRMA KRATON 8S। दोस्तों किसे भला आरसी कार्स चलाना पसंद नहीं होगा, पर जो आरसी कार्स मैं दिखाने जा रहा हूँ वो हमारे सोच से भी काफ़ी ज़्यादा आगे है। इसकी डिजाइनिंग एंड स्टिकरिंग स्टाइलिंग इसे औरों से काफ़ी ज़्यादा यूनिक बनाती है, पर लुक्स में ही नहीं बल्कि पावर में भी ये सबसे आगे है। ये monster truck specially off-roads riding के लिए बनाई गई है, जहां इसका टर्न्स एंड मूव्स को देख के आप भी हैरान हो जाएंगे। 88 किलोमीटर के हाईएस्ट स्पीड के साथ काफ़ी अच्छा जंप एंड फ्लिप भी मार सकता है। 2 इयर्स वारंटी के साथ आप इसे ऑनलाइन साइट से परचेज कर सकते हैं। इसका बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। Corsair iCUE Nexus। आपने देखा होगा high quality and expensive laptop में कीबोर्ड के ऊपर की तरफ एक छोटी सी टच एक्सेसिबल पैनल इंस्टॉल होती है, जिसमें बहुत से amazing shortcuts and controlling buttons दी गई होती हैं।
पर अगर आप ऐसा ही पैनल अपने डेस्कटॉप में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इंट्रोड्यूसिंग कॉर्सर iCUE Nexus. ये एक एडिशनल कंट्रोलिंग पैनल है जिसे कीबोर्ड के ऊपर इंस्टॉल कर देना होगा, जिसके बाद आपको काफ़ी सारे एडिशनल फीचर्स दिखेंगे। ये एक टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है जो आपके गेमिंग और एक्सेस परफॉर्मेंस को और भी ज़्यादा एनहांस कर देगा। दोस्तों, वीडियो में दिखाए गए गैजेट्स में से कौन सा गैजेट आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा और आप उसे परचेज करना चाहते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। साथ ही किसी भी गैजेट को आप परचेज करना चाहते हैं तो उसका बाइंग लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप अगर हमारे चैनल i9 technology में नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं और ताकि ऐसे ही मजेदार फंटास्टिक वीडियोस आपको मिलते रहें। वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।